हेलो फ्रेंड्स में आपका स्वागत है आज हम इस तरह का नेटिंग पैटर्म बनाएंगे यह देखिए साइब से इस तरह का दिखाई देता है बहुत ही इजी है यह डिजाइन और आप इसे जैंट स्वेटर लेडिस कारडिगन बच्चों के स्वेटर या गर्ल्स के स्वेटर जैकट किसी पर भी आप इसे डाल सकते हैं सिर्फ दो फंदों का यह डिजाइन है और इस तरह की एक र बनाने के लिए हमें 6 लाइएं इसकी ढालने पड़ती है तो 6 लाइव का यह डिजाइन है यहां पर हमने और नमबर में फंदे लेने हैं जैसे 11, 13, 15, 11, 13, 15 इस तरह से हमने फंदे लेने हैं यहां पर मैंने 41 फंदे लिए हैं 41 और अगर आपको यह पैटर्ण पसांद था है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को अब सब्सक्राइब कर लें इसके साथ या आफ नोटिफिकेशन बैल को भी प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो चलिए हम यह डिजाइन बनाना स्टार्ट करते हैं तो डिजाइन बनाने के लिए यहां पर मैंने और नमबर में फंदे डाले हैं जैसे एक, तीन, पांच और यह देखे इस तरह से इस साइड से दिखाई देते हैं यह इसकी रोंग साइड है तो पहला फंदा हम एज वाला फंदा जो हम बिना बुने सीधा उतार लेंगे इस तरह से फिर धागा आगे करेंगे और उल्टा फंदा बना लेंगे धागा दूसरी साइड ले जाएंगे अब यहां पर हमने pattern start करना है तो यहां से हम इस तरह से इसे नहीं बुनेंगे यह हमने यहां पर यह hole है जो इस तरह से हमने इसे बनाना है फंदे को ऐसे हम इसे बनाएंगे और इस फंदे को ऐसे थोड़ा सा बड़ा रखेंगे चोटा नहीं रखेंगे, धागा आगे करेंगे, इस फंदे को हम फिर से बना लेंगे, इस तरह से, बस इतना ही ये डिजाइन है, इसी तरह से हमें एंड तक रपीट करते जाना है, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा दूसरी साइड ले डाके करेंगे अब हमने डीनैंते हैं इस तरह से लेना यहां है कर देखे दागा यह उलटा घे अनुजा भीदि फिर धागा आगे करके एक बार इस फंदे को हम भून लेंगे फिर से लेकिन पहले हमने इस इस तरह से डाला था अब हमने इस इस तरह से उठाना है जैसे हम भूनते हैं तो इसे तरह से हम last तक रोट complete करेंगे तो रोगे last में आगई मैं यहाँ पर हमने यह देखे यह फंदा हमने उल्टा बनाया उसके बाद हम इस फंदे को उसी तरह से एक फंदे से तीन फंदे बना लेंगे यह एक बना यह धागा आगे करते हैं तो दूसरा फंदा बन जाता है जब हम ऐसे लेके जाएंगे और फिर इसे हम वोनेंगे तुझे तीन तो एक फंदे के हम तीन फंदे बना देते हैं सीधा वोन का धागा आगे second last फंदा हमने उल्टा बनाया और last जो edge वाला फंदा है सीधी side है तो इसे हमने सीधा बना लिया second row आगे हमारी pattern की second round में ये उल्टी side है हमारी ilta funda इस तरह से निकान लेंगे इसे हमने ऐसे निकान लिया और ये second last funda था इसे हमने उस साइड से ilta बनाया था तो इस साइड से ये हर बार सीधा बनेगा दागा दूसरे साइड इसे हमने सीधा बना लिया धागा अपने तरफ ले आएंगे तो अब हमने यहां पर एक फंदे से तीन फंदे किये थे, यह तीन फंदे वही हैं, तो इन तीन फंदों से हम फिर से एक फंदा बना देंगे, लेकिन उल्टा बुन कर इस तरह से, फिर धागा दूसरी साइड जाएगा, यह फंदा हम सीधा बनाएंगे, जो दूसरी साइड स हमने उल्टा बनायता फिर दागा आगे तीन फंदूं से एक फंदा बनाएंगे दागा दूसरी साइड इस फंद को हम सीधा बनालेंगे फिर दागा आगे तो यह वी आ हम इसी धरा से कंप्लीकर करेंगे इंसतीा हमने एक से requirements करेंगे टीन तो रो के लास्ट में आगी मैं यहां पर हमने तीन फंदों से एक बनाया फिर हमने सेकंड लास्ट फंदा सीधा बना लिया धागा आगी करेंगे रोंग साइड है तो इसे हम उल्टा बनाएंगे देखे इस तरह से यह आया है पहला एज वहला फंदा हम निकाल लेंगे धागा आगे करेंगे राइट साइड से हमने इसे उल्टा बना लिया सेकंड फंदे को अब हमने यह वहला जो फंदा है जो हमारे पैटरन वहला फंदा है इसे हमने निकाल लेना है इस तरह से बिन अबुने फिर धागा आगे करेंगे उल्टा फंदा बना लेंगे धागा दूसरी साइड इसे निकाल लिया इसे हमने इसे निकाल लेना है तो रो कम्प्लीट करेंगे रो के लास में आ गई मैं तो यहां पर हमने फिर से इसे निकाल लिया धागा आगे करके उल्टा फंदा बनाएंगे धागा दूसरी साइड इसे निकाल लेंगे और फिर हम इसे उल्टा बना लेंगे लास्ट फंदा जो एजवला है यह राइट साइड है तो इसे हम सीधा बनेंगे उससे यह साइड से चेन आएगे अब यह तर्ध रों कम्प्लीट हो गई अब हम 4 रों बनाएंगे रोंघ साइड है पहला है हम निकाल लेंगे बिना बुने इस तरह से और कि यह सेकेंड फंदा हम राइट फार साइड से सीधा बनाते है तो उल्टा बनाते हैं तो इस साइड से ये सीधा बनाया जाएगा रोंग साइड से फिर धागा आगे करेंगे ये वाला जो फंदा है हमने बिना बुने निकाला था इसे हम फिर से निकाल लेंगे फिर धागा दूसरी साइड इस फंदे को सीधा बना लिया धागा आगे सीधा बनाएंग धागा आगे करेंगे, इसे निकाल लेंगे, फिर धागा दूसरी साइड, सीधा बुन लिया है, देखे, इसे हमने ऐसे निकालना है, इस तरह से हम नहीं निकाल लेंगे, रो को हम कम्प्लेट करेंगे, तो रो के लास्ट में आगे हम, सीधा बनाया, धागा आगे करके, इसे हमने निकाल लिया, सीधा बनाया, और रॉम साइड है, लास्ट बंदा हम उल्टा बनाएंगे, तो चार सलाईया हमारी पैटर्न की कम्प्लेट हो गई, अब हमने दो सलाईया बनानी है, टोटल ये छे सलाईयों का पैटर्न है, तो ये जो हमारी फिफ्ट सलाईय है, ये हमने सारी सीधी बुनकर कम्प्लेट करनी है, तो इसे हम इस तरह से निकाल लेंगे, ये जो हम सेकि फंदा हमने दो पर उठाया है बिना भूने इसे भी हम इस तरह से सीधा बना लेगे यह सीधा बुन दिया हमने मैं सिधा कि तो रोग को सब्सक्रिट करें गया है रोके लास्ट में या कर मिने WRINE किस वनाय यह उल्टे फंदे को भी circumire बनाया और एस वाला भर मैंने सीधा बना लिए फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई अब हम सिक्स बनाएंगे सिक्स हम सारी रो उल्टी बन्पून कर complete करेंगे तो पहला फंदा हम निकाल लेंगे बेन बुने इसे हमने इस तरह से निकाल लिया कि कम्प्लीट करेंगे रो के लास्ट में आ गई मैं तो देखिए पैटरन हमारा दिखने लग गया है अब इसके बाद यह हमारी छेसला यह कम्प्लीट हो गई अब फिर से हम यहीं रिपीट करेंगे पहला फंदा हम निकाल लेंगे बिनबुने धागा आगे करेंगे तो पैटरन की फिर से हमारी फर्स लाई स्टाट हो गई फिर हमने इस फंदे को तो second वाले 15 को उल्टा बनाया है जब हम WRONG साइध जाएंगो तो जिस फंदे को यहांपर उल्टा बनाते हैं दूसरी साइड़ से सीधा बनाया जाएगा अभाम धाम आगे में जाएंगे एक फंदे से हम तीन फंदेंगे तो पहले हम इस तरह से इसमें नीडर क verde крас is a remember फंदा है यह उल्टा है एक से हमने तीन फंदे बना दिये धागा अगे करेंगे उल्टा फंदा बनाएंगे कि इस फंदे को लूज रखेंगे कि इस तरह से रो कंप्लीट करेंगे रो के लास्ट में सेकेंड लास्ट फंदा मैंने उल्टा बनाया और फिर हमने सीधा बनाया तो पैटरन के फिर से फिर से फिर्स्ट रो कंप्लीट हो गई सेकंड रो में हमने फर्स्ट फंदा उतार लिया बिना भुने इस तरह से फिर धागा दूसरी साइड इसे हमने सीधा बना लिया धागा अपनी तरफ ये तीन फंदों से हम एक फंदा बनाएंगे उल्टा भुन कर धागा दूसरी साइड इसे हम सीधा बना लेंगे तीन से हम एक बना लेंगे सीधा बुनेंगे तो रो को कंप्लीट करेंगे रो के लास्प में ये तीन फंदे मैंने तीन से एक किया फिर ये सेकिंड लास्ट है इसे सीधा बनाया और लास्ट हमने उल्टा बना लिया तो दो हमारी रो कंप्लीट हो गई थार्ड रो स्टार्ट करेंगे धागा हमने फंदा निकाल लिया सीधा फिर हम सेकिंड फंदा उल्टा बना लेंगे यह वाला जो फंदा है इसे हमने निकाल लेना है बिना बुने इस तरह से धागा आगे उल्टा फंदा बनाएंगे इसे निकाल लेंगे फिर धागा आगे कर लेंगे उल्टा फंदा बनाया रो कंप्लीट करेंगे रो के लास्ट में हमने इस फंदे को निकाल लिया है उल्टा बना लिया है और लास्ट फंदा हमने सीधा बना है फूर्थ स्लाई हागी जैं हमारी पैटन के पहला फंदा निकाल लेंगे बिना बुने इसे हमने निकाल लिया है इसके बार धागा दूसरी साइड इस फंदे को सीधा बनाएंगे फिर दागा अपनी तरफ यह वाला फंदा फिर से हम बीना बुने निकाल लेंगे सीधा बनाएंगे कि बीना बुने इस तरह से हम नेशे उठाना है और रो कंप्लीट करेंगे रो के लास्ट में हमने इसे हमने सीधा बना लिया और लास्ट वाल उल्टा बना है अब दो रो हमने बनानी है सीधे और उल्टे की यह रो हम बनाएंगे फिफ्ट रो सीधी स्लाई बनाएंगे पहला फंदा हमने निकाल लिया अब यह उल्टा फंदा है इसे भी हम सीधा बुनेंगे इसके बाद यह जो फंदा है हमने इसे दो स्लाईयों में बुना नहीं है इसे भी हम बुन लेंगे सीधा इस तरह से पूरी स्लाई हम सीधी बुनकर complete करेंगे रो के लास्ट में हमने इतीनों फंदे सीधे बना लिए 6 स्लाई हमारे start होकी पूरी स्लाई हम उल्टा बुनकर complete करेंगे तो इसे complete कर ले तो 6 लाई मैंने complete कर ली यह देखिए इस तरह से यह pattern बनता जाएगा 2 मैंने row complete कर ली है तो यहाँ पर मैंने एक row इसके और बना दी है देखे और यह wrong side से इस तरह का है तो design पसंद आए तो like, share और subscribe करें Thank you